हम बात कर रहे हैं जीएमआर एयरपोर्ट इंफ्रा की। लास्ट ट्रेडिंग डे की बात करें तो जीएमआर में हमको एक परसेंट के ऊपर का अपसाइड देखने के लिए मिला है। इससे पहले हमने जब बाउंस बैक किया था, याद होगा हंड्रेड तक के टारगेट को डिस्कस किया था, हंड्रेड इसका मेजर रेजिस्टेंस रहेगा ऐसा हम डिस्कस कर चुके थे। हम देख सकते हैं स्टॉक ने हंड्रेड तक के टारगेट दिखाए, हमारे सारे टारगेट हिट करता नजर आया। जब रिजेक्शन लेकर गिरावट आई है हंड्रेड के लेवल से, थोड़ा सा चार्ट पैटर्न जूम करके कर लेते हैं ताकि अच्छे से समझ आ जाए। देख सकते हैं जब हंड्रेड के लेवल से स्टॉक ने रिजेक्शन लिया है तो जहां सपोर्ट लेकर जंप आया था और हंड्रेड के टारगेट दिखाए थे, इस लेवल को नीचे की ओर स्टॉक ने ब्रेकडाउन नहीं किया। हमको बड़ा सेलिंग हंड्रेड के लेवल से देखने के लिए नहीं मिला है। और हमने इस बात को डिस्कस किया था कि हंड्रेड के लेवल से अगर बड़ा सेलिंग नहीं आता, स्टॉक हंड्रेड के आसपास सस्टेन होता है, तो वैसे कंडीशन में क्या हो सकता है, हंड्रेड के लेवल का ब्रेकआउट। और अब हमको सिग्नल देता नज़र आ रहा है जीएमआर यहाँ से हंड्रेड के लेवल के ब्रेकआउट का। हंड्रेड का लेवल ब्रेकआउट हो जाता है तो फिर वैसे कंडीशन में बड़ी तेज़ी स्टॉक दिखा सकता है। गिरावट आती है तो नीचे की ओर जहां सपोर्ट लिया है स्टॉक ने बाउंस बैक किया, इमीडिएट सपोर्ट 96 का लेवल ब्रेकडाउन कर जाता है तो जो 90 का लेवल है इसका तगड़ा और इम्पोर्टेंट सपोर्ट रहेगा। गिरावट के साथ जहां सपोर्ट लेके लगातार तेज़ी दिखाई थी और 100 तक के टारगेट दिखाए थे 90 के लेवल से ही। तो आप इमीडिएट टारगेट हमारे लिए 100 का लेवल रहेगा। इंतज़ार है इसके ब्रेकआउट का, अगर इसको ब्रेकआउट कर जाता है तो फिर 102 तक का जंप स्टॉक दिखा सकता है। लेकिन थोड़ा सा अवेयर रहना है दोस्तों, ब्रेकआउट के बाद थोड़ा सा सस्टेन होने देते हैं। हालांकि बड़ा सेलिंग नहीं आ रहा है तो ब्रेकआउट के चांस बने हुए हैं, लेकिन हो सकता है कि ट्रैप किया जा सकता है हंड्रेड के लेवल का ब्रेकआउट 102 तक का जंप और वहाँ से फिर हमको सेलिंग देखने के लिए मिले, इसलिए थोड़ा सा अवेयर रहना है, सस्टेन होने देना है। अगर 102 के लेवल को ब्रेकआउट कर जाता है तो फिर 104 और इसके ब्रेकआउट के बाद वन वन टेन यानी वन हंड्रेड टेन तक के टारगेट फिर जीएमआर इंफ्रा हमको दिखा सकता है। वीडियो एजुकेशन पर्पस के लिए कोई बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है। अगर आप डीमैट अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो।